हेलो दोस्तों, मोटोरोला इस बार फिर से तबाही मचाने वाला है और एक तारीख को यानी कि एक अगस्त को फिर से एक ऐसा नया स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है तीस हजार रुपए की प्राइस रेंज के अंदर। और इसकी प्राइस क्या रहेगी वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन तीस हजार रुपए की प्राइस के अंदर एक ऐसा स्मार्टफोन आने वाला है जो कि बाकी सारे स्मार्टफोन को फेल कर देगा और तीस हजार रुपए तक के जितने भी स्मार्टफोन आते हैं उन सबको पीछे छोड़ देगा, क्योंकि इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कुछ ऐसे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि इस प्राइस रेंज पर तो किसी भी स्मार्टफोन के अंदर देखने को नहीं मिल रहे अभी तक के स्मार्टफोन के अंदर। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और बताते हैं कि ये जो नया स्मार्टफोन है कौन सा रहने वाला है, इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलेंगे और इसकी जो प्राइस है क्या रहने वाली है और ये स्मार्टफोन आप लोगों के लिए कितना अच्छा रहने वाला है। तो ये जो नया स्मार्टफोन आने वाला है मोटोरोला की तरफ से, ये रहेगा Moto Edge 50, जो कि एज फिफ्टी सीरीज का एक नया स्मार्टफोन रहने वाला है। और ये जो स्मार्टफोन है इसका सबसे मेन हाईलाइट रहेगा इसकी बॉडी का सर्टिफिकेट, यानी कि इसमें जो है आपको मिलिट्री ग्रेड का जो है सर्टिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो टफनेस के मामले में काफ़ी अच्छा रहने वाला है और काफ़ी मजबूत बॉडी के साथ ये स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये जो स्मार्टफोन होगा बाकी नॉर्मल स्मार्टफोन से जो ज़्यादा मजबूत रहने वाला है। और इसका जो डिस्प्ले रहेगा वो 1.5 के रेजोल्यूशन के साथ देखने को मिलेगा और थ्री डी का डिस्प्ले भी इसमें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर इसका जो डिस्प्ले है वो एक नंबर रहेगा, इसकी बिल्ड क्वालिटी एक नंबर रहेगी और इसकी जो डिज़ाइन है वो भी आप लोगों को काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है। और Moto Edge 50 Pro के अंदर भी कुछ इसी तरह की डिजाइन देखने को मिली थी और इसका जो थिकनेस है और जो इसका वेट है वो भी काफी कम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के मामले में ये नंबर वन स्मार्टफोन रहने वाला अपनी प्राइस रेंज के अंदर। अगर बाकी फीचर्स के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलेगा स्नैपड्रैगन का seven gen one accelerated edition के साथ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस भी जो है अच्छी खासी मिल जाएगी। इसमें आपको पाँच हजार एम एच की बैटरी मिल जाएगी, 68 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाएगा। प्लस इसमें आपको जो है 15 वाट की वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है और आपको I P sixty eight की रेटिंग भी इसमें देखने को मिल जाएगी और डोल्बी वाले स्टीरियो स्पीकर भी इसमें देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर इसका जो कैमरा है वो भी मेन हाईलाइट रहने वाला है, क्योंकि इसके अंदर जो पीछे की तरफ आपको तीन कैमरा का सेटअप मिल जाएगा। 50 मेगापिक्सल का सोनी का कैमरा, 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा जो कि थर्टी एक्स के जूम को भी सपोर्ट करेगा और 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और फ्रंट में आप लोगों को मिल जाएगा 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। और जहां तक मुझे पता है, जहां तक मोटोरोला को मैंने जाना उसके अकॉर्डिंग आप इसके चारों ही कैमरा से 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे, वो भी वीडियो स्टेबलाइजेशन के साथ में। इसके कैमरा तो अच्छे रहेंगे ही, साथ में इसमें आपको जो है एआई से रिलेटेड फीचर्स भी देखने को मिलेंगे इसके कैमरा ऐप को लेकर। और मोटोरोला के इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एंड्रॉइड के 3 साल तक के अपडेट देखने को मिल जाएंगे और 4 साल तक के सिक्योरिटी पैच के अपडेट भी देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर फीचर्स के अकॉर्डिंग ये स्मार्टफोन काफी बेस्ट रहने वाला है, चाहे इसके हार्डवेयर फीचर्स की बात करें या फिर इसके सॉफ्टवेयर वाले फीचर्स की, हर एक चीज में काफी कमाल करने वाला है। और जिस प्राइस पर ये लॉन्च होने वाला वो प्राइस हो सकती है अट्ठाईस हजार रुपए के आसपास।
और इसमें साइज़ से सिंगल वेरिएंट ही देखने को मिलेगा, जो कि दो सौ छप्पन जीबी के स्टोरेज के साथ देखने को मिलेगा। और पॉसिबल ये हो सकता है कि यहाँ पर आपको जो आठ जीबी की रैम या फिर बारह जीबी का रैम इसमें देखने को मिल जाए। तो अट्ठाईस हज़ार रुपये की प्राइस के आसपास ही ये स्मार्टफोन लॉन्च हो सकता है। और क्या पता पॉसिबल हो जाएगी इसकी जो प्राइस है सत्ताईस हज़ार रुपये पे। और शुरुआत में जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि आजकल मोटोरोला भी अपने स्मार्टफोन पर लॉन्च के ऊपर जो ऑफर दे देते हैं, और हो सकता है कि लॉन्च ऑफर में इसकी जो डिस्काउंट करने के बाद प्राइस हो जाए वो पच्चीस हज़ार रुपये हो जाए। और अगर पच्चीस हज़ार रुपये में आपको ये ऑफर लगा के मिल जाता है तो बेस्ट स्मार्टफोन रहने वाला है, क्योंकि इसका जो डिस्प्ले वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा, कैमरा भी काफ़ी अच्छा रहेगा और डिज़ाइन वगैरह भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों इसके सारे फीचर्स तो कंफर्म हो चुके हैं, लेकिन अब देखना ये है कि ये किस प्राइस रेंज पर लॉन्च होता है। तो आप लोगों को ये स्मार्टफोन कैसा लगा इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना।